आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ सर्दियों के लिए स्पेशल गोंद के लड्डू की रेसिपी। गोंद के लड्डू बांधते समय अक्सर मिश्रण सूखा हो जाता है। मिश्रण सूखा ना हो और आखिर तक हमारे गोंद के लड्डू अच्छे से बन जाए, इसके लिए मैंने इस वीडियो में बहुत ही काम के टिप्स बताए हैं।
इस लड्डू में ना ही हमने चीनी का इस्तेमाल किया है और ना ही चाशनी का।
तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। कढ़ाई हमारी अच्छे से गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप सफ़ेद तिल। अगर ये चम्मच से मापे तो ये चार चम्मच तिल है। तिल को हमें हल्का ड्राई रोस्ट कर लेना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं तिल अच्छे से चटकने लगे हैं। तिल को हम एक प्लेट में निकाल के ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। अब हम इसी कढ़ाई में डालेंगे दो बड़े चम्मच खसखस और खसखस को भी हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेंगे। गैस की आंच को स्लो पे रखेंगे। खसखस को हमें बिल्कुल भी जलाना नहीं है। जब इसमें से हल्की चटकने की आवाज़ आए तब हमको निकाल के एक प्लेट में रख लेना है। अब हम लेंगे दो कप नारियल का बुरादा। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये मैंने मार्केट वाला लिया है। अगर आपके पास नारियल है सूखा तो उसको आप कद्दूकस करके वो भी ले सकते हैं। आप कद्दूकस किया हुआ नारियल ले रहे हैं तो उसको आप अच्छे से दबा करके फिर लीजिए दो कप।
नारियल जब अच्छे से भून जाता है तो उसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। देखिए, इससे ज़्यादा हम इसका कलर चेंज नहीं करेंगे।
भुने हुए नारियल को एक प्लेट में निकाल के साइड में रख देंगे। फिर से हम वही कढ़ाई रखेंगे। इसमें हम डालेंगे दो चम्मच कद्दूकस किया हुआ नारियल और इसी के साथ डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट। दो काजू लिए हैं और दो बादाम कटे हुए और इसी के साथ 10 से 11 पिस्ता लिए हैं कटे हुए। ये ड्राई फ्रूट लेना पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं। इसको हम बहुत ही अच्छे से ड्राई रोस्ट करेंगे। देखिए करीब दो मिनट हो चुका है और नारियल और ड्राई फ्रूट बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। इसको हम प्लेट में निकाल के साइड में रख देंगे।
अब हम बाकी की सामग्री घी में रोस्ट करेंगे। मैंने यहाँ पर एक कप घी लिया है। इसी तरह से गाढ़ा घी लेना है हमें एक कप। आप घर की कोई भी एक कटोरी सेट कर लीजिए या फिर चाय पीने वाला कप सेट कर लीजिए और उसी से सारी सामग्री लीजिए। अब हम कढ़ाई में डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी। घी को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। घी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे पंद्रह बादाम, दस अखरोट, पंद्रह काजू और पाँच अंजीर को मैंने इस तरह से कट करके डाल दिया है कढ़ाई में। अब हम ड्राई फ्रूट को घी में बहुत ही अच्छे से भून लेंगे। आपको इसमें से जो भी ड्राई फ्रूट पसंद नहीं है या फिर नहीं डालना चाहते हैं तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों की तासीर गर्म होती है, इसीलिए ये हमें ठंडी के दिनों में ज़रूर खानी चाहिए। देखिए करीब चार मिनट हो चुका है, स्लो आंच पे मैंने इसको भून लिया है। ड्राई फ्रूट को एक प्लेट में निकाल के इसको हम अच्छे से ठंडा करेंगे। अब हम इसी घी में डालेंगे एक कप छुआरे का पाउडर। छुआरे का पाउडर मार्केट में भी रेडीमेड मिल जाता है, लेकिन ये मैंने घर में ही बना लिया है। इसको भी हम घी में अच्छा से भून लेंगे।
ये भी बहुत ही अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसको निकाल के एक प्लेट में रख देंगे। फिर से हम कढ़ाई में डालेंगे दो बड़े चम्मच घी। घी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम लेंगे हाफ कप गोंद। अब हम गोंद को घी में फ्राई करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे घी में और इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। गोंद को फ्राई करते समय हम गैस के आंच को स्लो रखेंगे ताकि हमारा गोंद अंदर तक अच्छे से फ्राई हो सके। गोंद हमारी कमर के लिए बहुत ही अच्छा रहता है और जिनकी अभी अभी डिलीवरी हुई है उनको तो ज़रूर देने चाहिए ये गोंद के लड्डू। गोंद हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका था, उसको मैंने निकाल लिया है और इसी तरह से बाकी बचा हुआ गोंद भी फ्राई करेंगे। गोंद बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहना चाहिए, इसको हम स्लो आंच पर फ्राई करेंगे। और देखिए यहाँ पर सारा गोंद मैंने फ्राई कर लिया है। अब हम बाकी बचा हुआ सारा घी डाल देंगे कढ़ाई में। सिर्फ एक चम्मच हमें बचा के रखना है घी, उसका हम बाद में यूज़ करेंगे। घी अच्छे से गर्म हो चुका है, इसमें हम डालेंगे 1 कप गेहूं का आटा। आटे को हमें घी में बहुत ही अच्छा से भून लेना है। अभी आपको ये आटा सूखा लग रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे ये भुनता जाएगा वैसे ये घी छोड़ने लगेगा। करीब सात मिनट हो चुका है और आप यहाँ पर देख सकते हैं आटे का कलर चेंज हो चुका है और इसमें से घी भी निकल रहा है। फिर से हम इसको पकाएंगे करीब चार से पाँच मिनट के लिए। आटे को भूनते समय हम गैस की आंच को स्लो पे रखेंगे और स्लो आंच पे ही हम आटे को भून लेंगे। और आप यहाँ पर देख सकते हैं आटा हमारा बहुत ही अच्छे से भून चुका है। इसको भूनने के लिए तेरह मिनट लगे हैं मुझे। टाइम थोड़ा कम या ज़्यादा लग सकता है। साइड में आप देख सकते हैं जब हमने पहले आटा डाला था तब पूरा वाइट था और आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी आटे का कलर कितना चेंज हो चुका है। अब हम गैस के आंच को बंद करेंगे और इस कढ़ाई को नीचे उतार लेंगे। जिस प्लेट में हमने नारियल और छुआरे का पाउडर रखा है उसी में डाल देंगे भुना हुआ आटा। आटा डालने के बाद अब हम लेंगे ड्राई फ्रूट। ये अच्छे से ठंडे हो चुके हैं, इसको हम मिक्सर जार में डाल के दरदरा सा पीस लेंगे। देखिए इस तरह से मैंने इसको पीस लिया है। प्लेट में डाल देंगे। खसखस और तिल को भून के रखा था वो भी लेंगे। करीब डेढ़ चम्मच साबुत तिल डाल देंगे प्लेट में और इसका भी हम दरदरा सा पाउडर बना करके रेडी करेंगे। हमें इसका ज़्यादा पाउडर नहीं करना है, दरदरा सा ही रखना है इसको। फिर से हम गोंद लेंगे और उसको भी मिक्सर जार में डाल के पीस लेंगे। आप चाहे तो इसको क्रश भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको पीस रही हूँ। देखिए इस तरह से मैंने इसको भी पीस लिया है। डाल देते हैं प्लेट में और बाकी बचा हुआ गोंद भी इसी तरह से पीस लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे नारियल और सूखे मेवे को भून के रखा था वो एक चम्मच डालेंगे Dry Ginger का पाउडर यानी कि सोंठ का पाउडर। अब हम सारी सामग्री को बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। करीब पाँच मिनट हो चुका है और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुका है।
चलिए अब हम चलते हैं गैस की तरफ। जिस कढ़ाई में हमने आटा भुना था उसी कढ़ाई में डालेंगे 1 कप प्लस एक चौथाई कप गुड़। गुड़ को हमें कद्दूकस करके लेना है या फिर बारीक बारीक कट करके भी ले सकते हैं आप। अब हम इसमें डालेंगे बाकी बचा हुआ 1 चम्मच घी। इस लड्डू को बनाने के लिए 1 कप घी का इस्तेमाल हुआ है। अब हम गैस की आंच को मीडियम रखेंगे और गुड़ को मेल्ट होने देंगे। गुड़ की हमें चाशनी नहीं बनानी है, इसको सिर्फ मेल्ट करके लेना है हमें। देखिए करीब 4 से 5 मिनट हो चुका है और गुड़ हमारा बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब हम गैस की आंच को बंद करेंगे और कढ़ाई को नीचे उतार लेंगे। जिस प्लेट में हमने सारी सामग्री मिक्स की थी उसमें ही डाल देंगे मेल्ट किया हुआ गुड़। अभी ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो चम्मच से ही इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। ठंडा होने के बाद गुड़ जम जाएगा और ये अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगा, इसलिए हमें गर्म रहते ही इसको अच्छे से मिला लेना है। ये जब हल्का ठंडा हो जाए तब हम इसको दोनों हाथों से बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसके लड्डू बनाएंगे। लड्डू आपको जितने बड़े छोटे चाहिए उतना आप मिश्रण लेके इसके आप लड्डू बना लीजिए। आप इस लड्डू में जायफल का पाउडर भी डाल सकते हैं। और देखिए यहाँ पर लड्डू हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसी तरह से सारे लड्डू बना करके रेडी करेंगे। इस लड्डू को बांधते समय शुरुआती में ये बहुत ही अच्छे से बन जाते हैं लड्डू, लेकिन ये आखिर में बच जाता है मिश्रण, तब इस तरह से सूखा हो जाता है और लड्डू हमारे बिल्कुल भी बनते नहीं हैं। अगर आपके भी लड्डू का मिश्रण इसी तरह से सूखा हो चुका है तो आप भी इस तरह से दोनों हाथों के बीच में मिश्रण को लेके थोड़ा सा मसल लीजिए, इसमें से तेल निकल आएगा और लड्डू हमारे बहुत ही अच्छे से बन जाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं लड्डू हमारे कितना अच्छे से बन चुका है। जितनी हमने सामग्री ली थी उस सामग्री में हमने 22 लड्डू बना करके रेडी किए हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।